हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। साथियों कल की वीडियो में मैंने आपको पच्चीस क्वेश्चन दिया था, जो कि आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो जाकर देख लीजिएगा, चैनल पे अपलोड मैंने कर दिया है, जो कि उसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे यहाँ पर कमेंट देखने को मिले और कुछ छात्रों का कहना था कि सर आप लगातार ऐसी वीडियो लेकर आइए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो कि मेरे भाई भी पढ़ा था वो भी बता रहा था कि सेम इसी तरह के क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जो कि अभी जो पिछला एग्जाम हुआ है I T I का, जो कि सी बी टी एग्जाम हुआ है, उसके अनुसार ये क्वेश्चन मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ ताकि आपको ये बता सकूँ कि ये क्वेश्चन आपके परीक्षाओं में बार बार पूछे जा रहे हैं। इन सभी क्वेश्चनों को आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो रट के जाइए। ये जो क्वेश्चन है आपका इलेक्ट्रीशियन सेकेंड ईयर का है, जो कि जितने भी छात्र electrician second year I T I कर रहे हैं उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए क्वेश्चन यहाँ पर छब्बीस से स्टार्ट करते हैं और पिछली वीडियो नहीं देखा है आपने तो चैनल पे अपलोड है, जाकर देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस, जिसमें कहा जा रहा है कि when winding में जो आपका वेव वाइंडिंग होता है, ठीक है ध्यान से समझ लीजिएगा, जो वेव वाइंडिंग होता है उसमें क्या होता है, ए जो होता है वो पी के बराबर होता है या ए जो होता है बराबर दो होता है, सी ऑप्शन दिया गया कि ए जेड के बराबर होता है और डी दिया गया कि ए फोर के बराबर होता है। तो साथियों आप ध्यान रखिएगा, इसमें क्या होता है, जो ए होता है वो क्या होता है, पोलो की संख्या के बराबर होती है और इसमें जो आपका दिया गया ऑप्शन नंबर ए, ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे, जिसमें पूछा जा रहा है किसी ट्रांसफार्मर की अधिकतम दक्षता कब होती है। ए ऑप्शन आयरन लॉस और कॉपर लॉस समान हो उस समय, बी ऑप्शन दिया गया एडी करंट लॉस और हिस्टेरिसिस लॉस के समान हो उस समय, सी ऑप्शन दिया गया आयरन लॉस कॉपर लॉस से कम हो उस समय और डी ऑप्शन दिया गया कि आयरन लॉस कॉपर लॉस से अधिक हो उस समय। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी कि आयरन लॉस कॉपर लॉस से कम हो उस समय जो ट्रांसफार्मर की दक्षता होती है वो अधिक होती है। ध्यान रखिएगा option number C correct answer हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि किसी ट्रांसफार्मर में निम्न में क्या नहीं बदला जाता है। ए ऑप्शन करंट को, बी ऑप्शन वोल्टेज को, सी ऑप्शन फ्रीक्वेंसी को और डी ऑप्शन ये सभी। साथियों ध्यान रखिएगा, ट्रांसफार्मर में जो फ्रीक्वेंसी होती है उसको हम नहीं बदल सकते हैं और यदि आपसे पूछ दिया जाए कि इंडिया में फ्रीक्वेंसी कितनी है तो आप कहिएगा पचास हर्ट्ज है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो साथियों ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन के अनुसार सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर उनतीस को देखते हैं, जिसमें कहा जा रहा है किसी ट्रांसफार्मर में तांबे की हानि को निम्न में से किससे रोका जा सकता है? कोर सामग्री को बदलकर या कोर के लेमिनेट करके या वाइंडिंग के प्रतिरोध को कम करके या उपयुक्त सभी के द्वारा।
साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, कोर को लेमिनेट करके। ध्यान रखिएगा ट्रांसफार्मर में जो हानि होती है उसको हम कम कैसे कर सकते हैं, तो कोर को लेमिनेटेड करके हम ट्रांसफार्मर की हानि को रोक सकते हैं या कम कर सकते हैं। तो option number B correct answer हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों ट्रांसफार्मर के किस वाइंडिंग में सबसे अधिक टर्न होते हैं। A option low voltage winding में, बी ऑप्शन दिया गया हाई वोल्टेज वाइंडिंग में, सी ऑप्शन दिया गया वाइंडिंग टर्न की संख्या पर निर्भर नहीं करती और डी ऑप्शन दिया गया उपयुक्त सभी में। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है option number B high voltage winding में। बी ऑप्शन हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर इकतीस पे, इसमें पूछा जा रहा है कि डी सी मोटर के लैप वाइंडिंग में हमेशा ब्रशों की संख्या होती है। ए ऑप्शन खंभों की संख्या से दोगुना, बी ऑप्शन दिया गया खंभों की संख्या के बराबर, सी ऑप्शन दिया गया खंभों की संख्या से आधी और डी ऑप्शन दिया गया दो। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, जो कि डी सी मोटर के लैप वाइंडिंग में हमेशा ब्रशों की जो संख्या होती है खंभों की संख्या के बराबर होती है, अर्थात ए बराबर पी होता है। ध्यान रखिएगा। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों ट्यूब लाइट में चौक देने का क्या उद्देश्य है। साथियों ट्यूब लाइट माने ट्यूब लाइट में जो चौक लगाया जाता है वो धारा को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है कि जितनी उसकी ज़रूरत है उतनी उसको धारा दे। तो इसमें देखिए इसमें कोई भी यहाँ पर ऐसा ऑप्शन नहीं यहाँ पर दिया गया, नीचे देख सकते हैं यहाँ पर डी ऑप्शन दिया गया कि धारा की मात्रा को उचित मात्रा में सीमित करना ही चोक का कार्य होता है और इसका उद्देश्य होता है, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर मिलता है आपको डी ऑप्शन देखने को बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे, जिसमें कहा जा रहा है कि ल्यूमन प्रति वाट इकाई है, मतलब किस चीज़ की इकाई है ल्यूमन प्रति वाट। तो सभी को मालूम होना चाहिए साथियों, ये जो होती है दीप्त तीव्रता की, किसकी होती है दीप्त तीव्रता की, जो कि ऑप्शन में आपको बी देखने को मिलता है यहाँ पर। बाकी आपको कंफ्यूजन करने के लिए लाइट फ्लक्स भी दिया गया है, यहाँ पर चमक भी दिया गया है, दीप्त दक्षता भी दिया गया है, लेकिन आप मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार केवल बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों किसी इनके डिसेंट लैंप का पावर फैक्टर खाली स्थान होता है, जैसे कि यूनिटी होता है, बी ऑप्शन करीब जीरो दशमलव पाँच लैगिंग होता है, या करीब जीरो दशमलव पाँच लीडिंग होता है, या डी ऑप्शन शून्य होता है। तो साथियों इसमें जो पावर फैक्टर होता है वो क्या होता है? सो बहुत ईजी है, इसमें यूनिटी होता है। क्या होता है? यूनिटी, इकाई होता है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे, इसमें पूछा जा रहा है कि फ्लोरोसेंट लैंप में सबसे अधिक झिलमिलाहट कब देखी जाती है? ए ऑप्शन कम वोल्टेज में, बी ऑप्शन उच्च वोल्टेज में, सी ऑप्शन दे गए निम्न फ्रिक्वेंसी में और डी ऑप्शन दे गए उच्च फ्रिक्वेंसी में। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर। कम वोल्टेज में जो फ्लोरोसेंट लैंप होता है उसमें अधिक झिलमिलाहट देखने को मिलती है। ए ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि लाल रंग के तार आमतौर पर जाने जाते हैं। अर्थ के वायर लाल होते हैं या न्यूट्रल के वायर लाल होते हैं या फेज के वायर लाल होते हैं या इंसुलेटेड तार लाल होते हैं। तो साथियों ध्यान रखिएगा, इसमें आपका सही हो जाता है सी, जो फेज होता है वो क्या होता है? रेड कलर का होता है वायर फेज का, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? कार्बन का या निकेल का या एल्युमिनियम का या टंगस्टन का? साथियों बिजली के बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बनाया जाता है। किस चीज़ का? टंगस्टन का। और टंगस्टन यहाँ पर ऑप्शन में देखने को मिल जाता है आपको, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अड़तीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों एयर सर्किट ब्रेकर में आर्क को लुप्त करने के लिए किस माध्यम का प्रयोग किया जाता है? एस एफ सिक्स का या ऑयल का या हवा का या पानी का? तो साथियों यह आपका सही हो जाता है सी ऑप्शन, इसमें हवा का प्रयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि एस एफ सिक्स गैस है, जिसे कि ए ऑप्शन दिया गया सल्फर फ्लोराइड, बी ऑप्शन दिया गया सल्फर डाईफ्लोराइड, सी ऑप्शन दिया गया सल्फर हेक्सा डाईफ्लोराइड और डी ऑप्शन दिया गया सल्फर हेक्सा फ्लोराइड। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है option number D sulphur hexafluoride. D option हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चालीस पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ई एच टी अनुप्रयोग के लिए निम्न में कौन से सर्किट ब्रेकर को वरीयता दी जाती है? जैसे कि A option air circuit breaker को, B option miniature air circuit breaker को, या बल्क ऑयल सर्किट ब्रेकर को, या H F six S F six oil circuit breaker को। तो देखिए यदि ई एच टी की बात किया जाए, ध्यान से बात को सुनिएगा, यदि ई एच टी की बात किया जाए तो यहाँ पर आपका जो हो जाता है option number D correct answer हो जाता है, S F C oil circuit breaker का इसमें प्रयोग किया जाता है। तो हम क्वेश्चन के अनुसार मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर इकतालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि अगर सीलिंग फैन चालू करने पर धीमी चाल में उल्टी दिशा में घूमे तो क्या हो सकता है? ए ऑप्शन वाइंडिंग जल से गया है, बी ऑप्शन बेयरिंग घिस गई है, या सी ऑप्शन कैपेसिटर निष्प्रभावी है और डी ऑप्शन उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी कि कैपेसिटर निष्प्रभावी है, जिसके कारण सीलिंग फैन चालू होने हो नहीं रहा है या चालू हो रहा है लेकिन काफ़ी स्लो चल रहा है, मतलब कि धीरे चल रहा है और उल्टी दिशा में चल रहा है। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। निष्प्रभावी का मतलब ये होता है दोस्तों कि उस पर प्रभाव पड़ा हुआ है, वो आपका खराब हो चुका है या निष्क्रिय हो चुका है। तो option number C correct answer हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि सिंक्रोनस मोटर का संचालन निम्न में किस पर किया जा सकता है। ए ऑप्शन केवल लैगिंग पावर फैक्टर पर, बी ऑप्शन केवल लीडिंग पावर फैक्टर पर, सी ऑप्शन दिया गया केवल यूनिटी पावर फैक्टर पर और डी ऑप्शन दिया गया केवल लैगिंग पावर लैगिंग लीडिंग और यूनिटी पावर फैक्टर पर। तो साथियों इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये जो प्रचलित होता है दोस्तों यह संचालन जो होता है वो लैगिंग पर भी होता है, लीडिंग पर भी होता है और यूनिटी पावर फैक्टर पर भी होता है। इसलिए यहाँ पर मारेंगे हम क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों ट्रांसफार्मर का प्राइमरी वाइंडिंग, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें कहा जा रहा है ट्रांसफार्मर का प्राइमरी वाइंडिंग है, जैसे कि ए ऑप्शन हमेशा low voltage winding, B option हमेशा high voltage winding, C option low voltage या हाई वोल्टेज वाइंडिंग हो सकता है और डी ऑप्शन उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, जिसको बोला जाता है हमेशा हाई वोल्टेज वाइंडिंग। तो हमारा क्वेश्चन के अनुसार option number B correct answer हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि सॉलिड एंगल की इकाई है। A option steradian, B option radian, D C option degree और डी ऑप्शन लक्स। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको स्टेरेडियन के नाम से जाना जाता है। ये हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार, बिल्कुल करेक्ट आंसर स्टेरेडियन, मिला लीजिएगा सभी लोग। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों कि अगर किसी विशेष अनुप्रयोग में हाई स्पीड और स्टार्टिंग टार्क की ज़रूरत हो तो निम्न में कौन से मोटर को वरीयता दी जाएगी। मतलब किसी समय यदि आपको स्टार्टिंग के समय हाई स्पीड और आपका हाई आपका टॉर्क की ज़रूरत पड़ती है तो उस समय आप कौन से मोटर को चुनेंगे। जैसे कि A option universal motor, B option shaded pole motor, C option capacitor start motor और डी ऑप्शन कैपेसिटर स्टार्ट और रन मोटर। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, जो कि हम चुनेंगे केवल यूनिवर्सल मोटर। यूनिवर्सल मोटर जो होता है साथियों काफ़ी खतरनाक मोटर होता है और ये जो आपका चलता है बिना लोड पे नहीं चलाया जाता है, तो ये काफ़ी इसका स्टार्टिंग जो टार्क होता है हाई होता है। तो यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, क्वेश्चन के अनुसार हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर छियालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि छत के पंखे में प्रयोग होता है। पहला option slipped phase motor, B option capacitor start और capacitor run motor, C option universal motor और डी ऑप्शन देखिए कैपेसिटर स्टार्ट मोटर। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है आपका क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी, जिसको कैपेसिटर स्टार्ट मोटर के नाम से जाना जाता है। तो हम क्वेश्चन के अनुसार मारेंगे ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर सैंतालीस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि किसी थ्री फेज इंडक्शन मोटर के प्रेरक फेज की वाइंडिंग में फेज के कोण का अंतर निम्न में से कितना होता है, जिससे कि नब्बे अंश। देखिए थ्री फेज में पूछा जा रहा है, बी ऑप्शन एक सौ बीस अंश और सी ऑप्शन एक सौ अस्सी अंश और डी ऑप्शन तीन सौ साठ अंश। तो थ्री फेज के लिए आप ध्यान रखिएगा साथियों एक सौ बीस अंश ही होता है। कितना होता है? एक सौ बीस अंश। और यहाँ पर एक सौ बीस अंश जो दिया गया हमारा क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी दिया गया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अड़तालीस पे, जिसमें साथियों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में पूछा जा रहा है किसी थ्री फेज इंडक्शन मोटर की समकालिक गति एन एस की गणना करने के लिए सूत्र है। मैंने आपको कितना इस पर सवाल भी बताया, आपको ख्याल होगा एन एस बराबर इसका होता है एक सौ बीस एफ अपान पी। क्या होता है साथियों? एक सौ बीस एफ अपान पी होता है और ये आपका आर पी एम में होता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। ये आप इस तरह यहाँ पर इसको यहाँ पर सही मारते हैं तो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर उनचास पे, जिसमें पूछा जा रहा है साथियों कि किसी इंडक्शन मोटर का टार्क किसका सीधा समानुपाती होता है। ए ऑप्शन रोटर गति, घर्षण स्लिप और रोटर की फ्रीक्वेंसी, या स्टेटर फ्लक्स और रोटर करंट और रोटर का पावर फैक्टर। तो यहाँ पर ही आपको देखने को मिल जाता है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर बी ऑप्शन आपका सही हो जाता है। बाकी जो भी आप कंफ्यूजन इसमें है, यदि आप कंफ्यूजनों को दूर करना चाहते हैं तो सभी ऑप्शनों को आप पढ़ लीजिए, इससे आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पचास पे, जिसमें साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस प्रकार की सीलिंग फेज की मोटर को ए सी और डी सी दोनों की आपूर्ति में प्रयोग किया जाता है। तो देखिए केवल एक ऐसा मोटर है यूनिवर्सल मोटर जो कि ए सी पर भी प्रचलित होता है और डी सी पर भी प्रचलित होता है। ये मोटर की खासियत है यूनिवर्सल मोटर की, तो इसको ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा।